देड़ी से बगेरी अल्टर टेक्सीमेंट फैक्टरी के बीच बने पुल की हालत खस्ता हो चुकी है आपको बता दे कि यह पुल पंजेहरा बद्दी बरोटी वाला इंडस्ट्री खशेतर को जाने वाली सड़क मार्क पर बना हुआ है लेकिन पिछले लंबे समय से इस पुल की हालत ऐसी हो चुकी है कि इस पर बड़े वाहनों को ले जाना टेड़ी खील साबित हो रहा है पुल पर बने बड़े बड़े खड़े लगातार हाथसों को नियोता दे रही है जहां इस पूल पर बड़े वाहनों को चलाना तो खत्रा बना हुआ है और साथ में दो पहिया वाहनों के वी ये सफर करना मुश्किल हो रहा है आपको बता दें कि इस पूल के साथ ही अल्ट्रा टक सेमेंट फैक्टरी भी लगी हुई है जिससे हर रोज सैकडो ट्रक आवाज अभी देली जांदेवाज हो साथ मारा हो सांधी कोई पर शॉल बरस और बटेना पता रादा कित थे सब्सक्रीज करत सकते हैं अनों नहीं हो सकती है कंपनिया ऐपाद ही क्या कर दी धैनि देख सकते कि पूल बूरा हाल है जी हमारे रपोर्टर भाई सकति कि तो तो खंटे पड़े हुए देख़ें कितने कितने बड़े है पर बरसात में तो यहां बहुत बुरा हाल हो जाता है इसलिए हमारी यहीं माग है जल्दी से चल्दी ठीकरवाया जा सके जाए हिंग जाए मांतर देवासी है मोड़े अधिनी दो लेके बगेरी तक इननी खासा हालत होगी हुए है बुरा हाल पर होया यह कोई बीमार भी होगे तो ओभी पिचरा अद्दा भूमार तो यह थे खड़ियां देपे चल्द कोई लाजनी का कर रहे है ना को सब प्रशास जाए हो जिसांबड़ी आई इससे तरह नता होया होया जमेकिन लास्ट स्टेज होगी ने कैंसर दी ओंक होया है इदा कोई लाजनी हैगा मेरे ख्याल दे बहुत खबरन लग दिया बहुत सबकुता अट्रक सारे रोडां चे खड़े होई है एक पार्किंग निया कोशनी आ बहुत मंदी हालत होई आजी कोई सुनाई निकार दाई है बक्की अपना शोड़ी मोड़ी कटना हों दिया डेली रोजी ते बक्की सरकार्तों सी मंग कर दे इनों शेती तो शेती ठीक किता जावे हमाचल सरकार तो पन्याब सरकार तो भी एजिमें वी जोएंट पेन अबने बद्दी दी ते इन्हों नों जल्दी जल्दी ठीकिता साथी प्रशाशन नों भी ते सरकार नों भी बेंतिया जी स्वास्षिकाल जी